आज के इस वीडियो में आयत के बारे में पढ़ेंगे कि आयत क्या होता है, उसका क्षेत्रफल कैसे निकलता है। दोस्तों, आयत वह चतुर्भुज है जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर तथा प्रत्येक कोण समकोण होता है, उसे क्या कहते हैं? आयत कहते हैं। यानी कि आमने सामने, यदि ए बी के सामने वाला भुजा कौन है? डी सी, और ए डी के सामने वाला भुजा कौन है? बी सी। तो यानी कि जिसका आमने सामने का भुजा बराबर हो और प्रत्येक कोण कितना का हो? नब्बे डिग्री का हो। यानी ये कोण भी नब्बे है, ये कोण भी नब्बे है, ये कोण भी नब्बे है और ये कोण भी नब्बे है, तो इसको क्या हम बोल रहे हैं? इसको कहें कि ये आयत है। आयत का मतलब क्या होता है कि जो प्रत्येक कोण क्या होता है? नब्बे डिग्री का होता है, और इसके आमने सामने के भुजाएं बराबर भी होता है और एक समानांतर भी होता है, यानी पैरेलल भी होता है। तो ये क्या कहलाता है? आयत कहलाता है। सबसे पहला है कि aayt ka kshetrafal क्या होगा। यदि आयत का लंबाई हमको दिया हुआ है, चौड़ाई दिया हुआ है, तो आयत का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? तो आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला हो जाता है लंबाई गुने चौड़ाई, यानी कि आयत का एरिया हम निकालेंगे तो लंबाई गुने चौड़ाई कर लेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा? आयत का क्षेत्रफल। आयत का लंबाई निकालना है तो यानी क्षेत्रफल दिया हुआ रहे तो आयत का लंबाई कैसे निकलेंगे? तो ये आयत का इसका लंबाई निकालने के लिए हो जाएगा क्षेत्रफल बटा चौड़ाई, क्षेत्रफल बटा चौड़ाई। अगला, यदि आयत का चौड़ाई निकालना हो तो क्या करेंगे? क्षेत्रफल और लंबाई दिया हुआ रहेगा तो, तो आयत का चौड़ाई हो जाएगा क्षेत्रफल बटा लंबाई। नेक्स्ट है आयत का परिमाप बराबर क्या होता है? परिमाप का मतलब जो साइड होता है उसका यदि वो जोड़ कर लेंगे तो यही परिमाप होता है, यानी कि A D plus D C plus C B plus A B, ये सब क्या है? इसका परिमाप है। यानी ये जो चारों साइड कॉर्नर है यही परिमाप कहलाता है, कॉर्नर का योग परिमाप बोलते हैं। तो आयत का परिमाप होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी कि टू इंटू लंबाई और इसमें ऐड करेंगे क्या? चौड़ाई, तो ये क्या कहलाएगा? आयत का परिमाप। यदि आयत का परिमाप दिया हुआ है तो आयत का लंबाई कैसे निकलेगा? तो इसका फॉर्मूला हो जाता है आयत का लंबाई बराबर परिमाप बटा टू, यानी कि परिमाप बटा टू, परिमाप बटा टू माइनस चौड़ाई। अगला, आयत के चौड़ाई बराबर क्या होगा? तो परिमाप बटा टू माइनस लंबाई हो जाएगा।
आयत का विकर्ण बराबर क्या होता है, यानी आयत का विकर्ण का फॉर्मूला क्या है। देखिए आयत का ये जो यदि हम दो कॉर्नर को यहाँ से ऐसे मिला देंगे तो यही बन जाता है क्या, विकर्ण। तो आयत का विकर्ण ये वाला भुजा और ये वाला भुजा को स्क्वायर करके रूट में कर देंगे तो वही क्या हो जाता है, आयत का विकर्ण। यानी यहाँ पे ये समकोण बना रहा है त्रिभुज, समकोण त्रिभुज है, ये लंबाई हो जाएगा, तो यानी कि ये ये को लंबाई मान लेंगे, ये यहाँ पे कर्ण हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग को विकर्ण निकालना है, यानी कर्ण बराबर तो लंब स्क्वायर है, के आधार मानेंगे तो आधार लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर के अंडर रूट, तो यानी कि लंबा एक लंबाई है तो एक चौड़ाई है, तो लंबाई का स्क्वायर माइनस लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, यानी कि लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर यदि अंडर रूट। तो आयत के लंबाई बराबर क्या हो जाएगा, तो आयत का लंबाई बराबर हो जाएगा विकर्ण का स्क्वायर, विकर्ण का स्क्वायर माइनस चौड़ाई का स्क्वायर यदि अंडर रूट। तो आयत का चौड़ाई का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो यही विकर्ण का स्क्वायर माइनस लंबाई का स्क्वायर अंडर रूट में। नेक्स्ट है वर्ग क्या होता है, यानी कि स्क्वायर क्या होता है। स्क्वायर को पढ़ें। वर्ग एक ऐसा चतुर्भुज है, यानी वर्ग एक वैसा चतुर्भुज है जिसकी सभी भुजाएँ बराबर तथा प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है। यानी कि सब भुजा, इसमें लंबाई और चौड़ाई भी क्या होगा, बराबर होगा। यानी कि ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, यानी सब भुजा आपस में क्या होता है, बराबर होता है। तो उसको क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। और प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का होना चाहिए। प्रत्येक कोण कितना का, नब्बे का, यानी समकोण के बराबर होना चाहिए, एक समकोण के बराबर। अर्थात में यानी वर्ग का लंबाई वर्ग के चौड़ाई के बराबर होता है, यानी वर्ग का लंबाई वर्ग के चौड़ाई के बराबर होता है। यहाँ से फॉर्मूला varg ka kshetrafal क्या होगा, तो varg ka kshetrafal हो जाता है भुजा का स्क्वायर, यानी कि ये वाला है लंबाई और ये वाला चौड़ाई, तो सब तो भुजे ना है वर्ग में, यानी सब तो बराबर ही है। तो यानी कि क्या हो जाएगा, भुजा का स्क्वायर या तो साइड का स्क्वायर बोलेंगे इसको, इसको लिख सकते हैं भुजा गुने भुजा। वर्ग के भुजा निकालना हो तो क्या होगा, तो वर्ग का भुजा निकालना है तो हो जाएगा क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का स्क्वायर रूट, यानी क्षेत्रफल का अंदर रूट। varg ka parimap निकालना हो तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा चार गुने भुजा, चारों साइड को यदि जोड़ देंगे तो क्या हो जाता है, भुजा। तो यानी चार में हम एक भुजा से गुना कर देंगे तो आ जाएगा हमारा आंसर चार गुने भुजा। तो वर्ग के भुजा बराबर क्या हो जाएगा? परिमाप बटा फोर, यानी कि परिमाप बटा फोर कर देंगे तो हमको वर्ग का भुजा निकल जाएगा। वर्ग का विकर्ण होता है, वर्ग का विकर्ण रूट टू गुने भुजा, रूट टू गुने भुजा। अगला वर्ग का भुजा बराबर तो विकर्ण बाई अंडर रूट टू। चलिए इसके बाद वृत्त को पढ़ेंगे कि वृत्त क्या होता है। वृत्त वह आकृति जो एक गतिमान बिंदु पथ के चारों ओर एक निश्चित दूरी पर चलता है वृत्त कहलाता है। यानी कि कोई गतिमान बिंदु पथ है, यहाँ से हम चलना स्टार्ट किया और इसके चारों ओर घूम जाएंगे तो क्या कहलाएगा? ये वृत्त कहलाएगा। स्थिर बिंदु को वृत्त का केंद्र कहते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट होता है स्थिर, जिसको क्या बोलते हैं? वृत्त का केंद्र कहते हैं। त्रिज्या क्या होता है, यानी कि रेडियस क्या होता है? तो वृत्त का रेडियस वृत्त के केंद्र से वृत्त के किन्हीं बिंदु को, यानी किन्हीं किसी भी बिंदु को मिलाने वाली रेखाखंड को वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। यानी ये सेंटर है, ये सेंटर से हम परिधि को कहीं भी मिला देंगे तो ये क्या कहला जाएगा? त्रिज्या कहला जाएगा। इसमें कि एक वृत्त में अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती है, यानी कि कोई भी एक सर्किल बनाएंगे उसमें कितना त्रिज्या खींच सकते हैं तो अनंत। व्यास यानी डायमीटर क्या होता है? वृत्त की परिधि से किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड जो केंद्र से होकर गुजरती है व्यास कहलाती है। यानी वृत्त के परिधि को यदि हम दो जगह पे कहीं भी मिला दें, लेकिन वो कहाँ से जाना चाहिए? सेंटर से जाना चाहिए, यानी केंद्र से जाना चाहिए, तो वो लाइन जो होगा वो रेखाखंड होगा जो क्या कहलाएगा? वो रेखाखंड कहला जाएगा डायमीटर। एक वृत्त में अनंत व्यास खींचे जा सकते हैं, यानी कि कोई भी वृत्त है उसमें कितना व्यास खींचा जाएगा? अनंत। ये होता है वृत्त का केंद्र, ये वाला जो वृत्त का त्रिज्या, और यहाँ पे ये है जो वृत्त का व्यास, और ये जो चारों साइड में घुमा हुआ है ये जो है वृत्त की परिधि। सबसे पहला इसमें कि वृत्त की त्रिज्या का फॉर्मूला क्या होगा, यानी कि वृत्त का त्रिज्या निकालना हो तो क्या क्या उसका हम यदि व्यास दिया हुआ रहेगा, यानी ये दिया हुआ है व्यास, तो इसका वृत्त का त्रिज्या क्या निकलेगा? तो वृत्त का त्रिज्या का फॉर्मूला हो जाएगा व्यास बाई टू, यानी व्यास बटे टू को बोलते हैं वृत्त की त्रिज्या। अब वृत्त का व्यास क्या होगा? तो वृत्त का व्यास हो जाएगा दो गुने त्रिज्या।
वृत्त की परिधि क्या होगा? वृत्त की परिधि बराबर हो जाएगा टू पाई आर, यानी कि दो पाई गुने आर। आर का मान मतलब क्या होता है? तो आर का मतलब त्रिज्या, आर जहाँ पे क्या है? रेडियस है। इसी को लिख सकते हैं और टू आर यानी दो गुने त्रिज्या को हम लिख सकते हैं व्यास, तो इसको लिख सकते हैं पाई डी, जहाँ आर त्रिज्या है और डी क्या है? व्यास है, यानी त्रिज्या को आर से और व्यास को डी से हम लिख रहे हैं। अगला है वृत्त की त्रिज्या बराबर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे परिधि यदि दिया हुआ रहेगा तो बरी वृत्त की त्रिज्या बराबर हो जाएगा परिधि बटा टू पाई, यानी कि परिधि बटा टू पाई, या तो हम लिख सकते हैं वृत्त का व्यास बराबर क्या हो जाएगा? तो वृत्त का व्यास बराबर इसी को हम बोलेंगे वृत्त का व्यास, तो दो गुने त्रिज्या। बट यहाँ पे यदि वृत्त का व्यास परिधि दिया हुआ रहेगा तो क्या हो जाता है? तो परिधि बटा पाई, सिर्फ परिधि बटा पाई को वृत्त का व्यास बोलते हैं। अगला वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है? तो वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई गुने त्रिज्या का स्क्वायर, त्रिज्या का स्क्वायर जिसको बोलते हैं हम लोग पाई आर स्क्वायर, क्योंकि त्रिज्या को आर से सूचित करते हैं। अब वृत्त की त्रिज्या बराबर क्या हो जाएगा? तो वृत्त की त्रिज्या बराबर हो जाता है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल को हम लोग रूट में डाल लेंगे और बटा पाई। नेक्स्ट है वृत्त की परिधि बराबर क्या होगा? वृत्त की परिधि बराबर, तो यहाँ पे वृत्त की परि अर्ध अर्धवृत्त की परिधि क्या होगा? तो अर्धवृत्त की परिधि होता है pi r plus two r, और इसी को हम लिखते हैं आर कॉमन लेकर के r into pi plus two. अगला है पाई। पाई क्या होता है? इसी में जो हम लोग पाई लगाए हैं जो क्या होता है, तो पाई जो है ग्रीक वर्ड का एक चिन्ह है, ठीक है, ग्रीक लेटर का एक चिन्ह है। अब वृत्त के परिधि और उसके व्यास के अनुपात है, यानी वृत्त के परिधि और उसके व्यास का अनुपात है जो सदैव अचल रहता है, यानी कि बड़ा वृत्त हो छोटा वृत्त हो इससे उसको मतलब नहीं है, हमेशा वो क्या होगा, एक ही रहता है, अचल रहता है। तो उसी को हम लोग वृत्त अथी पाई बोल देते हैं, पाई से सूचित कर देते हैं। यानी कि वृत्त के वृत्त की परिधि को यदि हम डिवाइड करें वृत्त का व्यास से, तो हमेशा एक ही आएगा, यानी वृत्त बड़ा हो या छोटा हो दोनों में बार हमेशा क्या आएगा, एक ही आएगा। उसको हम लोग पाई लेटर से सूचित करते हैं, ग्रीक चिन्ह है पाई, उसी से सूचित करते हैं। और पाई का मान हमेशा तीन पॉइंट एक चार या तो बाईस बटा सात लेते हैं। यदि कहा नहीं जाए तो बाईस बटा सात, यदि बोल दे कि तीन पॉइंट एक चार लेना है तो तीन पॉइंट एक चार लीजिएगा, ठीक है।